नमस्कार, welcome to ChemShiksha. This particular question is from IIT Advanced 2015 paper and this question is from the section called ketone aldehyde. तो ये क्वेश्चन आपका कीटोन एल्डिहाइड से कह सकते हो आप, क्योंकि यहाँ पे पहले एल्डिहाइड्स बन जाएंगे, उस एल्डिहाइड की रिएक्शन है फर्दर यहाँ पे। तो अगर आप देखोगे तो सबसे पहला पार्ट क्या होगा, सबसे पहला पार्ट तो ओजोन लेसिस, ओजोन लेसिस क्या करेगा, इसको यहाँ से तोड़ देगा। तोड़ के क्या बनेगा जरा देखना, तोड़ के ऐसा कुछ बनेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे बना दूं अपना ये एस एज इट इज जैसा बेंजीन आपको यहाँ बना के दे रखा है, एक सी एच थ्री उसने यहाँ लगवा के दे रखा है। देन उसके बाद कह रहे हैं एक कार्बन, फिर एक कार्बन, ये कार्बन हो गया आपका एल्डिहाइड, और उसके बाद यहाँ से आपके पास डायरेक्टली एक कार्बन है, वो भी एल्डिहाइड बन गया। तो ये दोनों के दोनों आपके एल्डिहाइड बन गए। आपने ये तो सीखा होगा ना कि जैसे ये बॉन्ड है, इसको अगर आपने तोड़ा तो इसके बाद टूटने के बाद ओजोन लेसिस होने के बाद दोनों डबल बॉन्ड बन जाएंगे। तो ये भी डबल बॉन्ड बन जाता था, ये भी डबल बॉन्ड हो। तो वही मैंने यहाँ पे किया, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड, दोनों के बीच में डबल बॉन्ड था, उसका ओजोन लेसिस करके दोनों को डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड दे दिया। ऐसा करने पे हमने देखा कि दोनों ही एल्डिहाइड बन गए। अब इस पे ऊपर अटैक कौन कर रहा है, इसके ऊपर अटैक कर रहा है अमोनिया। अमोनिया इसके ऊपर अटैक करेगा। अब यहाँ पे एक सोचने वाली बात है कि अमोनिया ज्यादा किस पे अटैक करेगा, इस वाले एल्डिहाइड पे या इस वाले एल्डिहाइड पे। तो आप ध्यान देना, ये वाला एल्डिहाइड क्या है, ये वाला एल्डिहाइड के बाद एक कार्बन की चेन है, फिर बेंजीन है, और इस पे डायरेक्टली बेंजीन है। तो आप कह सकते हो एक तरह से कि ये डायरेक्टली बेंजीन से जुड़ा हुआ एल्डिहाइड है, और ये क्या है, ये कार्बन की चेन से जुड़ा हुआ एल्डिहाइड है। तो आप ऐसा कह सकते हो कि जब भी बेंजीन से जुड़ा हुआ एरोमेटिक एल्डिहाइड होगा, जब भी कभी बेंजीन से जुड़ा हुआ एल्डिहाइड होगा, जिसको मैं एरोमेटिक एल्डिहाइड बोल सकता हूँ, उसकी रिएक्टिविटी होती है कम और इनकी रिएक्टिविटी होती है ज्यादा। ठीक है, ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, और यहाँ पे ये वाला जो डबल बॉन्ड हुआ है ना, ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे होंगे इनके साथ, जिसकी वजह से परफेक्ट डबल बॉन्ड नहीं है, जबकि ये परफेक्ट डबल बॉन्ड है। इसलिए जो अटैक होगा वो पहला अटैक इस पे होना चाहिए। इसलिए क्या होगा, ये जाके अटैक मारेगा किस पे, ये जाके अटैक मारेगा इस पे, और ये इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे ऊपर। और ऐसा करने पे ये जो नाइट्रोजन का आ, पास जो तीन हाइड्रोजन है, तीन में से दो तो इसके पास ही रहेंगे, एक हाइड्रोजन जाके इस ऑक्सीजन पे पहुंच जाएगा। तो इफेक्टिवली you can say कि ये इस पे अटैक मारेगा, एन एच टू इस पे आके जुड़ जाएगा, यहाँ से जो हाइड्रोजन निकलेगा वो यहाँ पे ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएंगे, ओ माइनस बनेगा, और फाइनली यहाँ का हाइड्रोजन इसके पास जुड़ जाएगा और ये ओ एच हो जाएगा। देखना जरा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ इसको तो आप एज इट इज रखो, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, इसको double bond double bond double bond C H three as it is रखो, इसको भी नहीं छेड़ा अभी हमने, इसको भी एज इट इज रखो। इसके साथ क्या हुआ जरा ध्यान से सुनना, इसके साथ ये हुआ, हाइड्रोजन तो पहले से था, एन एच टू आप इसको, इसके ऊपर आपने अटैक करा दिया, एन एच थ्री का अटैक कराया एक्चुअली, तो उसका एक हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा क्योंकि ये एन एच थ्री प्लस बन के जुड़ेगा। अब वो तो स्टेबल है नहीं ना, वहां से एक हाइड्रोजन लॉस करेगा, वो हाइड्रोजन कहाँ चला गया, वो हाइड्रोजन यहाँ चला गया जो इसके पास ओ माइनस था। तो एक्चुअली ये वाला जो ओ था ये ओ माइनस बन जाएगा, ये एन एच थ्री प्लस का हाइड्रोजन उठा के ओ एच हो जाएगा।
फाइनली अभी और भी रिएक्शन होगी और वो रिएक्शन क्या होगी, ये जो लोन पेयर है ये लोन पेयर फिर से इस बार इस पे अटैक मार देंगे। तो मतलब अटैक तो इस पे भी हो सकता है, वो तो मैंने ये बोला था कि इन दोनों में से किस पे ज्यादा होगा और किस पे कम होगा। तो फिलहाल यू कैन से कि ये नाइट्रोजन के लोन पे जाके इस पे अटैक मारेंगे और इन दोनों के बीच में भी एक एक बॉन्ड बन जाएगा। तो फाइनली क्या हुआ देखना जरा, इसी टाइप का काम जैसा मैंने नीचे किया था वैसे ही ऊपर वाले एल्डिहाइड वाले कार्बन के साथ भी सेम काम हो जाएगा। यहाँ पे एक मिथाइल था, यहाँ ऐसा ऐसा with having carbon with having one O H, यहाँ एक एच भी है, उसको अभी मैं नहीं लिख रहा हूँ, चाहे तो लिख लो आप, मर्जी है आपकी। और यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया एक ओ एच और इनके साथ कौन जुड़ गया, एक नाइट्रोजन ऐसे करके, ठीक है जी। और इसके पास अभी दो हाइड्रोजन थे, दो में से एक चला गया होगा, एक रह गया होगा। ये बना फाइनली। इसको थोड़ा साफ साफ बना दूं तो साफ साफ बनाने में कितना मेंबर रिंग बना, एक दो तीन चार पांच छह, मतलब कि ऐसा है सिक्स मेंबर रिंग पे सिक्स मेंबर रिंग बन गई, यहाँ पे एक और सिक्स मेंबर रिंग बन गई, ऐसा कुछ बन गया। तो इसको आपने ऐसा कुछ बना दिया, यहाँ पे मिथाइल एज इट इज लिख दिया, यहाँ पे आपके पास एक ओ एच आ गया, यहाँ पे आपके पास है नाइट्रोजन विद हैविंग हाइड्रोजन, यहाँ पे एक ओ एच आ गया है आपके पास, सॉरी मैंने ये कुछ गड़बड़ दिखा दिया, देखना ये वाला नाइट्रोजन खत्म हो गया ना, ये खत्म हो गया, ये तो मैंने डायरेक्टली अटैच करा दिया ना, तो यही तो नाइट्रोजन है जो इससे अटैच हो गया। तो एक ओ एच यहाँ आ गया था, ये एन एच बन गया और इसके पास है एक ओ एच। तो फाइनली क्या होगा, फाइनली ये होगा कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें क्या होगा, इसमें ये जो एच टू ओ है ना, ये एच टू ओ भी लॉस होगा, ये एच टू ओ लॉस होगा और यहाँ पे बन जाएगा एक डबल बॉन्ड। और ऐसे ही यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा, ये एच टू ओ भी लॉस हो जाएगा और यहाँ भी बन जाएगा एक डबल बॉन्ड। तो एक डबल बॉन्ड यहाँ, एक डबल बॉन्ड यहाँ। ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा इसलिए हो रहा है ताकि ये क्या कर सके, ये आपका यहाँ पे एरोमेटाइज हो सके, मतलब ये कैसा नेफ्थलीन जैसा कुछ बना सके। तो ये नेफ्थलीन का डेरिवेटिव बनने की कोशिश कर रहा है, वापस से एरोमेटाइज होने की कोशिश कर रहा है, दूसरी रिंग भी एरोमेटिक हो जाएगी इस तरीके से, डबल बॉन्ड पे डबल बॉन्ड बन जाएगा। एक डबल बॉन्ड यहाँ बन गया, ये आपके पास है नाइट्रोजन विद हैविंग हाइड्रोजन, और एक डबल बॉन्ड आपका कहाँ हो गया, एक डबल बॉन्ड यहाँ बन गया। तो इस तरह की चीज बन गई। इसको ढूंढो जरा, ये कहीं ऑप्शंस में नजर आ रहा है आपको? तो ऐसा मेरे को कहाँ दिख रहा है, C S three with having nitrogen यहाँ, डबल बॉन्ड यहाँ, ये मेरे को ऑप्शन नंबर ए में ही नजर आ रहा है। That's why the answer for this question must be option number A.
Okay, so I hope I helped you. Please subscribe ChemShiksha. Thank you.